Welcome to GlamWorldTalks. और आज की इस वीडियो में हम आपको weekend ka vaar की अब तक की जो भी कंफर्म्ड अपडेट्स आए हैं उसके बारे में हम आपको बताएंगे। काफ़ी सारे क्वेश्चंस फैंस ने हमें पूछे हैं, उनमें से सबसे पहला क्वेश्चन ये था कि क्या इस weekend ka vaar को करण जौहर Host करेंगे या salman khan वापस आ गए हैं, salman khan Host करने वाले हैं। तो इसका आंसर ये है कि ये weekend ka vaar जो है उसको salman khan Host करने वाले हैं। ये कंफर्म है कि ये जो weekend ka vaar जो कि इस सीज़न का आखिरी weekend ka vaar होने वाला है उसको salman khan Host करेंगे और उसके बाद आपको 28 तारीख को फिनाले में salman khan देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट अपडेट ये है कि जैसा कि कल रात को ही हमने बता दिया था कि कल रात को जो रोस्टिंग का टास्क हुआ उसके बाद जितने भी ऑडियंस आए थे उनको वोट करने को कहा गया, सबको जो जितने भी 8 कंटेस्टेंट हैं सबको मार्क्स देने को कहा गया उनके परफॉर्मेंस को, और उस मार्क्स के बेसिस पे जो 4 नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट हैं उनमें सबसे कम जिसको मार्क्स आना था उसको एलिमिनेट कर दिया जाता। तो ये जब टास्क कंप्लीट हुआ, ऑडियंस ने वोट किया और उसमें आयशा खान को सबसे कम मार्क्स आए और इसकी वजह से कल रात को ही घर से आयशा खान इविक्ट हो चुकी है। और जो आज weekend ka vaar की शूटिंग जो अभी स्टार्ट हुई है उसमें आज एक और कोई Eviction होने वाला है। तो इसका मतलब ये है कि vicky jain और isha malviya इन दोनों में से कोई एक का पत्ता आज कटने वाला है। और 99% ये बात श्योर है कि आज vicky jain जो है वो टनल से घर से बाहर जाने वाला है। ये अभी हुआ नहीं है घर के अंदर, तो इसलिए ये आप मानिए नहीं कि हो चुका है, ये जाना ही जाना है। ये 99% है चांसेस कि ऐसा होगा, लेकिन ऐसा हो सकता है कि मेकर्स डिसाइड करें कि कल जो है घर के अंदर मीडिया आने वाली है, मीडिया राउंड के बाद कुछ ऐसा डिसीजन ले। तो ये अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन जैसा ही कुछ होता है एलिमिनेशन पे जैसे ही अपडेट आएगी वो हम आपको डेफिनेटली सबसे पहले बताने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट अपडेट ये है कि आज घर में जो गेस्ट आने वाले हैं, जो कि हर weekend ka vaar पर कुछ ना कुछ लोग अपना कुछ ना कुछ प्रमोट करने आते हैं, तो आज जो घर में गेस्ट आने वाले हैं उसमें से 3 प्रोमिनेंट नाम हैं। आ, शाहिद कपूर और कृति सेनन जो हैं वो आने वाले हैं, उनकी नई फिल्म आ रही है। शाहिद कपूर और कृति सेनन की आने वाली फिल्म का नाम है तेरी बातों में उलझा जिया। काफ़ी इंटरेस्टिंग ट्रेलर है मूवी का, आप जाके यूट्यूब पे देख सकते हैं। तो कृति सेनन और शाहिद कपूर अपने इस फिल्म को प्रमोट करने के लिए आएंगे और वो घर वालों के साथ कुछ टास्क या कुछ इंटरेक्ट करके कुछ उनके साथ टास्क खेल सकते हैं। वो अभी शूट हुआ नहीं है, जैसे ही होता है क्या टास्क है उसकी भी डिटेल हम आपको बताएंगे। नेक्स्ट गेस्ट जो है वो अनिल कपूर आएंगे। अनिल कपूर की ऋतिक रोशन और दीपिका पादुकोण के साथ फाइटर मूवी आ रही है, उनकी एक दो और वेब सीरीज़ भी आ रही है। तो अनिल कपूर आएंगे, वो अपना जो मूवी और शोज जो है उसको प्रमोट करने के लिए आ रहे हैं। तो उनके साथ कुछ salman khan का फन सेगमेंट होगा, डेफिनेटली वो इंटरेक्ट भी करेंगे जो हाउसमेट्स हैं उनसे, तो आपको अनिल कपूर देखने को मिलेंगे। उसके अलावा एक इंटरेस्टिंग सेगमेंट ये रखा हुआ है कि जितने भी फैमिली वीक के अंदर सारे फैमिली वाले मेंबर्स गए थे, जिसमें munawar की बहन थी, उसके बाद AnkitaLokhande की माँ थी, isha malviya के फादर थे, अभिषेक की माँ थी। ये सारे के सारे लोग जो हैं आपको सेट पे दिखाई देंगे। वो घर के अंदर नहीं जाएंगे, घर वालों से कोई बात नहीं करेंगे। उनका salman khan के साथ एक डिस्कशन होगा, जो ऐसा कि हर सीज़न में होता है। इन लोगों के साथ बैठकर salman khan का डिस्कशन आपको दिखाया जाएगा। चूँकि vicky jain की माँ बहुत ज़्यादा ट्रोल हो चुकी हैं और उनके लिए काफ़ी एक निगेटिविटी बाहर फैल गई है, तो vicky jain की माँ नहीं आने वाली है, उनकी जगह पे vicky jain की भाभी आपको दिखाई देंगी। बाकी सारे कंटेस्टेंट्स के मोर और लेस वही आपको फैमिली मेम्बर्स दिखेंगे जो कि फैमिली वीक में आपको दिखे थे। तो अभी तक जो कंफर्म न्यूज़ है वो इतना ही है। हाँ, जो एक स्पेकुलेशन है जो कि बताया जा रहा है कि हो सकता है कि AnkitaLokhande की बहुत ज़्यादा बैशिंग हो और साथ साथ चूंकि ये लास्ट weekend ka vaar है और बात टीआरपी की है, तो हो सकता है कि कोई भी एक्स वाई जेड रीजन ढूंढ के MunawarFaruqui को भी बैश किया जाए और उसमें ये कहा जाए कि तुमने mannara का साथ नहीं दिया, mannara तुम्हारे लिए पूरा खड़ी थी, तुम्हारा बहुत स्टैंड लिया, लेकिन तुमने mannara का साथ नहीं दिया। कुछ भी ये पता नहीं है, ये कंफर्म न्यूज़ नहीं है अभी। ये ऐसा स्पेकुलेशन है कि लास्ट weekend ka vaar पर ऐसा ट्रेंड होता है कि जो कंटेस्टेंट न्यूट्रल ऑडियंस के बीच में सबसे ज़्यादा पॉपुलर होता है, जैसा कि इस सीज़न में MunawarFaruqui है, bigg boss 14 में रुबीना दिलैक है, तो लास्ट weekend ka vaar पे रुबीना दिलैक की बहुत जम के बैशिंग हुई थी। तो हो सकता है कि इस बार MunawarFaruqui को कोई भी स्टूपिड सा रीजन पकड़ के MunawarFaruqui की भी बैशिंग हो। AnkitaLokhande की बैशिंग होना 100% कंफर्म है, उनकी बैशिंग तो हो गई होगी। वैसे देखा जाए तो isha malviya, AnkitaLokhande और vicky jain, ये तीनों ही सिर्फ डिजर्व करते हैं बैश होना, सिर्फ इन तीनों की बैशिंग होनी चाहिए। लेकिन मेकर्स टीआरपी के गेम में आपको पता है कि बिना किसी रीज़न को कभी भी MunawarFaruqui को उठा के उसको बैश कर देते हैं जिसमें उसका कोई गलती भी नहीं होता है। हमने ढेरों weekend ka vaar ऐसे देखे हैं। तो अगर इस weekend ka vaar पर भी आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है कि बिना किसी रीज़न के कोई स्टूपिड मुद्दा पकड़ के MunawarFaruqui को बहुत ज़्यादा डांट लगाई जाए, तो उससे भी जितने भी munawar के फ़ैन हैं उसको बिल्कुल भी उदास होने की या निराश होने की ज़रूरत नहीं है। मेकर्स का अपना काम है, उनको अपना काम करने दीजिए टीआरपी के लिए। नेक्स्ट वीक में जैसे ही फिनाले की वोटिंग स्टार्ट होती है, आपका काम यह है कि MunawarFaruqui का जो रोस्ट वीडियो का जो प्रोमो हमने अपने Twitter पर डाला, आप वहाँ देख लीजिए। MunawarFaruqui ने प्रॉमिस किया है कि मैं वादा करता हूँ कि यहाँ से रिकॉर्ड तोड़ के जाऊँगा। तो जितने भी MunawarFaruqui के फैंस हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और बढ़ी आती है कि इस बार वोट आपको इतना करना है कि बिग बॉस की हिस्ट्री का सारा रिकॉर्ड टूट जाए और MunawarFaruqui हाईएस्ट मार्जिन से जीते। आपका फोकस सिर्फ इतना होना चाहिए, बाकी उसको बैस किया जाता है नहीं किया जाता है उससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और आज रात का एपिसोड आप देखिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। MunawarFaruqui का जो रोस्ट सेशन है उसने पूरी आग लगा दी है। जितने भी बाहर से क्राउड आए थे वो पागल हो जाते हैं MunawarFaruqui के लिए, और सबसे ज़्यादा हूटिंग, सबसे ज़्यादा शोर जो है MunawarFaruqui के लिए ही होता है। एकदम कंफर्म है, वो आपको विजिबली देखने को भी मिल जाएगा, आपने ऑलरेडी प्रोमो में भी देख लिया होगा। तो बस अभी के लिए weekend ka vaar की इतनी अपडेट हमारे पास है। जैसे ही कुछ और अपडेट हमारे पास आएगा वैसे ही हम आपको साथ तुरंत शेयर करेंगे। तो बस जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.